सर्दियां आते ही अपने साथ कई तरह की बीमारियां लाती हैं। दरअसल सर्दियों के मौसम में खांसी, जुकाम और गले में दर्द जैसी दिक्कत होना आम बात है। इस तरह के मौसम में एक बार गलती से भी कोई आइसक्रीम या कोई ठंडी चीजें खा लिया तो समझो शामत सी आ जाती है, जिससे भी एक बार सर्दी पकड़ लेती है तो फिर उसे छोड़ने का नाम ही नहीं लेती है। इन दिनों अधिकतर लोग खांसी की समस्या से पीड़ित हैं। बेशक खांसी गंभीर समस्या नहीं है, लेकिन इससे आपका सामान्य कामकाज बुरी तरह से प्रभावित हो सकता है। स्थिति उस वक्त ज्यादा गंभीर हो जाती है जब आपको सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी जकड़ लेती है। आपने देखा होगा कि अक्सर खांसी जुकाम जैसी दिक्कत के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहते हैं और साथ ही और साथ ही अंग्रेजी दवा खाने से भी परहेज करते हैं। ऐसे में घर की ही कुछ चीजें इन स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों को दूर करने में कारगर साबित हो सकती हैं। तो चलिए जानते हैं उन चीजों के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अदरक और तुलसी की। ऐसे में खांसी से छुटकारा पाने के लिए अदरक और तुलसी का सेवन किया जा सकता है। इसका सेवन करने के लिए एक बर्तन में आधा कप पानी लें और इसमें चार से पांच तुलसी के पत्ते और थोड़ा अदरक कूट कर डालें और जब पानी पक जाए, यानी कि पानी में अदरक और तुलसी का रंग चढ़ जाए, तो आंच बंद कर दें। फिर तैयार हुए पानी को कप में डालें और चाय की तरह घूंट घूंट में पिएं। इससे आपके गले को आराम मिलेगा और खांसी कम होगी, जुकाम भी दूर होगा और ठंड से पेट में हो रहे दर्द से भी राहत मिलेगा। इसके अलावा हम बात करेंगे अदरक और शहद के सिरप की। बता दें कि एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर अदरक का असर खांसी जुकाम दूर करने में तेजी से दिखता है। अदरक और शहद दोनों ही एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुणों से भरपूर होते हैं। ऐसे में आप अदरक और शहद को साथ मिलाकर खा सकते हैं, जिससे आपकी खांसी और जुकाम की दिक्कत दूर हो जाएगी। बता दें कि अदरक और शहद को मिलाकर सिरप भी बनाया जा सकता है। सिरप बनाने के लिए अदरक और शहद के साथ ही नींबू के रस का इस्तेमाल भी किया जाता है। इसको बनाने के लिए एक पैन में थोड़ा पानी डालकर पकाएं। इस पानी में एक चम्मच शहद, आधा चम्मच नींबू और थोड़ा अदरक कूट कर डाल दें। फिर इन तीनों को एक साथ पकाएं। फिर हल्का गर्म ही इस मिश्रण को पी लें। सुबह शाम इसका सेवन करने से खांसी और जुकाम कम हो जाता है। इस टिप्स पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट्स करके बताइए। ऐसी और टिप्स के लिए आप देखते रहिए Janbhawna Times.